नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं आरती आप सबका ARTI EDUCATION WORLD में स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज की इस वर्कशीट में हम आपकी जो कक्षा 6 से 8 तक की वर्कशीट आई है, वर्कशीट नंबर 71 यानी कि कार्यपत्रक 71 और जिसकी दिनांक है 25 September 2020, उसको पढ़ेंगे, समझेंगे और जो भी उसमें करने को दिया है वो भी करेंगे। सबसे पहले तो ये जान लीजिए, विद्यार्थी के नाम में आप अपना नाम लिखते हैं, ये आपको पता है। कक्षा अध्यापक के नाम में आप अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिख देते हैं। बस बच्चों, आपको पता है विद्यालय खुले हुए हैं, आपके टीचर्स जा रहे हैं ना हम लोग, और फिर भी महामारी के कारण आप नहीं जा पा रहे। इसके बावजूद भी आप माता पिता शिक्षकों के सहयोग से किसी तरह अपनी पढ़ाई कर रहे हैं। पुस्तकें सबसे अच्छी दोस्त होती हैं, बताया बच्चों आपको, पुस्तकें हमारी सबसे अच्छी दोस्त हो सकती हैं। हम उनको कुछ लिखकर बता भी सकते हैं, कॉपी में लिख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, मनोरंजन कर सकते हैं ना। कॉमिक्स बुक्स होती हैं, जैसे न्यूज़पेपर होता है, इन सब से हम मनोरंजन भी कर सकते हैं। अब लोगों ने इस बीमारी से लड़ना सीख लिया है। कौन सी बीमारी से? जो कोरोना फैली हुई है। काम काज सामान्य होने लगे हैं, अब लोग घर से बाहर चल जाने लगे हैं ना, लॉकडाउन तो नहीं है अब, उसको कह रहे हैं। आपने अब तक पढ़ाई करने के कुछ अलग अलग तरीके और नियम बना लिए होंगे, है ना। पहले तो आपके बिल्कुल अलग तरीके थे, स्कूल जाते थे, सब बच्चों के साथ मिलके बैठ के स्कूल में पढ़ते थे, पर अब क्या करते हो, फ़ोन पे अकेले घर में पढ़ते हो। आइए उसी पर बात करते हैं। सबसे पहले आप 5 मिनट आंखें बंद करो, ठीक है, ये करना है आपको। अपनी ज़रूरत और सुविधा के अनुसार पढ़ाई के लिए एक टाइम टेबल सोचो। और बच्चों, एक वर्कशीट भी आई थी आपकी जिसमें आपको टाइम टेबल बनाना था। अगर वो टाइम टेबल आपके पास है तो आप उसी को अपने कहाँ पे, जहाँ पे आप पढ़ने वाली जगह है उसके सामने दीवार पर लगा लो। अपनी कॉपी में लिखा हुआ है तो उसको लिख के दीवार पर लगा लो और उसी तरीके से अपना काम किया करो। अगर नहीं है तो फिर से दोबारा बनाकर उसे दीवार पे चिपका लो, ठीक है। चलो अब देखते हैं इन्होंने हमें करने को क्या दिया है। पढ़ाई में कौन कौन सहायता करते हैं, तो बताओ आपकी सहायता कौन कौन करते हैं पढ़ाई में। तो बच्चों इसका आंसर आप लिख दोगे, पढ़ाई में मेरे अध्यापक और मेरे माता पिता मेरी सहायता करते हैं, ठीक है। ये हो जाएगा आपका किसका आंसर, इसका आंसर कि पढ़ाई में कौन कौन आपकी सहायता करते हैं, इसमें वो वाला आंसर आएगा। चलिए अब देखते हैं आपके घर में आपकी पढ़ाई की जगह कहाँ है और इसका चुनाव करते समय आप किन किन बातों का ध्यान रखते हो, लिखिए। तो बच्चों आप इस तरीके से लिख सकते हैं कि हमारे घर में कोने में, घर के कोने में मेरी जगह है, वहाँ पर मैं यह ध्यान रखती हूँ कि मेरी कॉपी किताब अच्छे से रखी जा सके, मैं सीधे तरीके से कुर्सी पर बैठ सकूँ और लोगों का आवागमन वहाँ पर कम हो, मतलब लोग वहाँ कम आते जाते हों जिससे कि डिस्टर्ब ना हो। तो आप बच्चों इसमें आपका ये जो आंसर मैंने बताया वो लिखेंगे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, आपके साथ और कौन कौन पढ़ता है। तो आपके साथ और कौन कौन पढ़ता है लिख दो, जो भी जितने भी बच्चे हों आपके घर में पढ़ते हैं तो लिख दो। मेरे साथ जैसे मेरा भाई और बहन दोनों पढ़ते हैं, ये लिख सकते हो आप। अगर आपके दो भाई हैं तो दो भाई लिख दो, मेरे साथ मेरे दो भाई पढ़ते हैं। अगर आपकी बहन है तो मेरे साथ मेरी बहन पढ़ती है, जो भी है आपके लिख दो। ठीक है बच्चों, चलिए अब देखते हैं अगला क्या है। अगला है ये वाला क्वेश्चन, आप विद्यालय नहीं जा रहे हैं, किस किस तरीके से आपकी पढ़ाई हो रही है अपने शब्दों में लिखिए। क्योंकि विद्यालय तो जा नहीं रही तो किस तरीके से हो रही है, तो बच्चों ये लिख देंगे। आजकल हमारी पढ़ाई ऑनलाइन हो रही है। हमारी अध्यापिका हमें व्हाट्सएप पर हमारी वर्कशीट समझाती है। हमारी अध्यापिका हमारे लिए वीडियो बनाकर भी भेजती है, और काट देना, हमारी अध्यापिका हमारे लिए वीडियो बनाकर भी भेजती है, तो ये लिख देंगे आप उसका आंसर। ठीक है बच्चों, अब देख लेते हैं हम ये वाला, यदि आपके पास स्मार्टफोन है तो पढ़ाई में किससे और कैसे मदद लेते हैं, बताओ। स्मार्टफोन से कैसे फ़ायदे होते हैं, तो लिख दो। आपको तो बहुत फ़ायदे पता है स्मार्टफोन के। स्मार्टफोन होने की वजह से हमारी पढ़ाई बहुत अच्छे से हो जाती है। व्हाट्सएप पर जो पीडीएफ का लिंक अध्यापिका भेजती हैं उसे हम खोलते हैं और अध्यापिका हमें व्हाट्सएप पर ऑडियो की या वीडियो क्लिप बनाकर समझा देती है, हम उसे अच्छे से समझा देती है और फिर हम अपना कार्य करके वापस मैम को फ़ोटो खींचकर भेज देते हैं। तो ये हो गया स्मार्टफोन होने की वजह से आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही है, है ना। अब ये बोल रहे हैं यदि आपके पास स्मार्टफोन नहीं हो, एक साधारण फ़ोन हो, मतलब जैसे फ़ोन कर सके बस, तो आप पढ़ाई में शिक्षक और अपने साथियों से किस प्रकार सहायता लेते हैं, लिखिए। तो आपको लिखना है, क्या लिखना है, इस तरीके से लिखना है। साधारण फ़ोन से शिक्षिका से को फ़ोन करते हैं, अपनी परेशानियों के बारे में पूछते हैं। जिस दिन हमारी अध्यापक स्कूल आती है वहाँ से कार्यपत्रक लेके आते हैं, मतलब वर्कशीट, और समझ कर आते हैं। फिर उसे भरकर अपनी अध्यापिका को वापस कर देते हैं। अगर उसमें कुछ गलती होती है अध्यापिका हमें बता देती है। ये लिख देना है आपको आंसर। ठीक है बच्चों, चलिए अब देख लेते हैं ये वाला क्या आएगा आपका, पढ़ाई के बीच आप मनोरंजन कैसे करते हैं। तो बच्चों क्योंकि पढ़ने के साथ मनोरंजन भी जरूरी है, तो आप क्या करते हैं, जो भी आप करते हैं लिख सकते हैं। तो देखो जैसे आप इस तरीके से लिख सकते हैं, पढ़ाई के बीच मैं अपना मनोरंजन कुछ समय टीवी देखकर, कुछ समय अपने भाई बहन के साथ लूडो और सांप सीढ़ी खेलकर और मम्मी का काम में हाथ बटाकर करती हूँ। अगर आप लड़के हैं तो करता हूँ लिख दो, अगर लड़की है तो करती हूँ लिख दो, क्योंकि आप दोनों हैं तो आपको दोनों को बताना पड़ता है। ठीक है बच्चों, ये थी आपकी बहुत अच्छी सी वर्कशीट, और अच्छी भी और आसान भी।
आशा करती हूँ कि आपको बहुत पसंद आई होगी, और अगर पसंद आई है तो वीडियो को अभी लाइक करो, है ना। और बच्चों अपने सारे दोस्तों को भी शेयर करो आप लोग। और आप कमेंट तो करते ही नहीं है, मैं कमेंट का वेट करती हूँ, बस कुछ बच्चे कमेंट करते हैं कि वीडियो कैसी लगी, ठीक है। मुझे बहुत अच्छा लगता है आपके कमेंट पढ़कर। चलिए बच्चे, thank you, फिर आऊँगी आपकी अगली वर्कशीट लेकर।